श्री Prannath प्यारे की जय, श्री Satguru महाराज की जय। आप अक्षरातीत धामधनी एवं मंच पर विराजमान पूज्यपाद स्वामी जी, समस्त विद्वतगण और सभी सुंदर साथ जी को मेरा Prem Pranam Ji. मांगत हो मेरे दुल्हा, मन कर कर्म वचन, ए जिन तुम खाली करो, मैं अरज करूँ दुल्हिन। कीर्तन प्रकरण बासठ चौपाई एक। मांगत हो मेरे दुल्हा, इस प्रकरण के द्वारा महामती जी हमें इश्क की महत्ता समझा रहे हैं। वह इस प्रकरण में धनी से उनका Prem मांग रहे हैं। यद्यपि महामती जी के धाम हृदय में तो धनी विराजमान है ही, परंतु इस प्रकरण के द्वारा वह हमें प्रबोधित करना चाहते हैं। मन कर कर्म वचन, मन वचन और कर्म से ही सभी कार्य संपादित होते हैं। यहाँ महामती जी मन वचन कर्म से अरज कर रही है, मांग रही है, परंतु उनका मांगना अलग है सुंदर साथ जी। वह इस प्रकरण के द्वारा धनी से उनका Prem मांग रही है। वह मांग रही है अपने प्रियतम से। हम राज्य को अपना प्रियतम तो कहते हैं, परंतु हम यह भूल जाते हैं कि यदि वह हमारे प्रियतम हैं तो हम भी उनकी प्रियतमा हैं। हम तो उनसे हमारी सांसारिक इच्छाओं की पूर्ति मांगते हैं। हम उन्हें अपना अपने आत्मा का पति मानते हैं, लेकिन हम यह हमें हम ये जा, हम भूल जाते हैं कि अब अपने प्रियतम से उसके इश्क के सिवा कुछ भी मांगना इश्क को कलंकित करना है। हमने हमने स्वयं इस इस खेल को मांगा था और अपने इश्क को बड़ा कहते हुए कहा था कि सौ बेर देखो आजमाए के तो भी ना भूले हम, परंतु यहाँ थोड़ा सा भी दुख आने पर हम अपने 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 स्वरूप को, अपने इश्क को, ये खेल हमने स्वयं मांगा था और वह भी दृष्टा बन के देख रहे हैं, यह सब भूल जाते हैं और धनी से अरज करने लगते हैं, मन्नतें मांगने लगते हैं, सौदेबाजी करते हैं कि मेरा यह काम हो जाएगा तो मैं इतना चढ़ावा दूंगा, इतने मेहर सागर के पाठ रखवाऊंगा, इतने पारायण रखवाऊंगा। और हम जो देते हैं, जो चढ़ावा भी देते हैं तो स्वयं के ऊपर लेते हैं कि यह मैंने किया।
हम यह भूल जाते हैं कि जो हमारे पास है वह भी हमें धनी की मेहर से मिला है। यदि हम छोटी सी छोटी सेवा करते हैं, थोड़ा चढ़ावा देते हैं या भोग लगा देते हैं, तो हमें यह विदित नहीं रहता कि वह धान भी हमने नहीं उगाया या उसके उगने से लेके हमारे तक पहुंचने में हमारा थोड़ा भी योगदान नहीं है। यदि सब कुछ धनी की मेहर से है तो फिर अहम किस बात का सुंदर साथ जी। हम अक्षरातीत से उन्हीं की दी हुई चीज़ों का सौदा करते हैं। जो अक्षरातीत हमसे कहते हैं कि रूहो मैं रे तुम्हारा आशिक, मैं सुख सदा तुम्हें चाहूँ। जो अक्षरातीत हमसे बेइंतहा इश्क करते हैं, जिनके सत अंग के केवल पलक झपकने मात्र से ही ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड बन करके लय को प्राप्त हो जाते हैं, उन उस अक्षरातीत के साथ हम सौदेबाजी करते हैं, भीख मांगते हैं। वह तो हमसे केवल प्रेम चाहते हैं, वह तो कहते हैं कि लाओ प्यार करो दीदार, परंतु हम उन्हें अपने अपना प्रियतम कहते हैं, अपनी आत्मा का पति कहते हैं, परंतु हम ये भूल जाते हैं कहीं ना कहीं। सुंदर साथ जी, इस इस ब्रह्मांड की पतिव्रता नारियों की भी हमसे जो उनकी स्थिति है वो हमसे कई गुना बेहतर है। जैसे सावित्री एक चक्रवर्ती सम्राट की पुत्री है, सुंदर साथ जी एक चक्रवर्ती सम्राट की पुत्री जो सो, सोने के महलों में रही है, छप्पन प्रकार के व्यंजन और आरोग्य है, हर प्रकार से सुख सुविधाओं से परिपूर्ण जीवन व्यतीत कर चुकी है, परंतु सत्यवान के लिए वन में रहकर कंदमूल खाकर जीवन व्यतीत करना स्वीकार किया। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम को जब वनवास हुआ तो सीता ने भी खुशी खुशी वनवास उन्होंने भी ले लिया, यह कहकर कि जहाँ राम है वही मेरे लिए अयोध्या है और राम के बिना अयोध्या के महल भी मेरे लिए शमशान के समान है। ए जिन तुम खाली करो मैं अरज करूँ दुल्हन। हम यहाँ इंद्रावती जी अरज कर रही है, प्रार्थना कर रही है कि मेरी इस अरज को अनसुना मत करना। महामती जी के धाम हृदय में तो है ही धनी विराजमान, परंतु इससे वह हमें सिखापन देना चाहती है, क्योंकि सुंदर साथ जी हमारी आत्मा जिस जीव पर विराजमान है ना, वह जन्म जन्मांतर से विषयों का भोग कर रहा है। तो प्रार्थना करना जरूरी है, क्योंकि प्रार्थना करने से जीव निर्मल होता है। न चाहो मैं बुजर की, न चाहो मैं खिताब खुदाए। महामती जी को इस जागनी ब्रह्मांड में खुदा का खिताब मिला है, इसीलिए सुंदर साथ जी उनसे प्रेम करते हैं, उनकी सेवा करते हैं, उन्हें रिझाते हैं, परंतु उन्हें इन सब से कोई मोह नहीं, अपितु उन्हें तो वह जहर के समान लगता है। परंतु यदि आज देखा जाए तो जो महानुभाव सुंदर साथ की जागने का दावा करते हैं, अपने नाम के आगे स्वयं घोषित एक सौ आठ, एक हज़ार आठ, अनंत विभूषित आदि इत्यादि लिखवाते हैं, अपनी पूजा करवाते हैं, स्वयं को अक्षरातीत कहलवाते हैं और जिस तन से अक्षरातीत ने लीला की उन्हें आचार्य, कवि, संतों की श्रेणी में रखने का प्रयास करते हैं। पहली बात तो ये कि हमें कभी कोई शोभा अपने ऊपर नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि वाणी का कथन है, इस दुनिया में सिवाय खुद खुदाए जो बुजर की लेवे सो तहकीक आपे अपना पाया फल भी खोए। और उन्होंने तो सुंदर साथ की जागनी को हटाकर केवल आडंबरों को ही प्राथमिकता दी। कह देते हैं कि आपके कान में मंत्र फूंक दिया, आपकी जागनी हो गई। सुंदर साथ जी, कान में मंत्र फूंकने से ही यदि जागनी होती तो Satguru धनी श्री देवचंद्र जी को सुंदर साथ से उनहत्तर पातियां लिखवाने की क्या आवश्यकता थी? श्री जी को क्या आवश्यकता थी कि अपना घर बार छोड़कर जागनी यात्रा में जगह जगह भ्रमण करें? फिर तो पूरी की पूरी ब्रह्मवाणी की ही क्या आवश्यकता थी? सुंदर साथ जी, पूरी वाणी में कहीं पर भी मंत्र देने की बात नहीं लिखी और ना ही बीतक में ऐसा कोई प्रसंग वर्णित है कि Satguru धनी श्री देवचंद्र जी ने किसी को मंत्र दिया हो या फिर उन्हें कंठी पहनाई हो। मंत्र कान में फूकने से क्या होता है? ज्यादा से ज्यादा हमारे कान में जो कचरा होगा वो साफ हो जाएगा और कुछ नहीं। सुंदर साथ जी, यदि हम यह सोचें कि केवल मंत्र ले लेने से या फिर कंठी बांध लेने से हमारी जागनी हो जाएगी तो वह कदापि संभव नहीं। इसीलिए हमें प्रेममयी चितवनी के मार्ग को अपनाना ही होगा, क्योंकि बिना प्रेम के हम कभी भी धाम धनी को प्राप्त नहीं कर सकते। इसीलिए तो इस प्रकरण के द्वारा महामती जी हमें धनी से उनका प्रेम मांगने को कह रही है। इश्क दीजिए मोहे अपना, मोहे याही सो मुद्दाए। सुंदर साथ जी, चाहे हम माया में कितने ही व्यस्त क्यों ना हो, परंतु हमारा मूल मुद्दा, मूल लक्ष्य केवल धनी और उनका प्रेम होना चाहिए। हमारा यह संकल्प होना चाहिए कि यदि धाम धनी हमसे एक पल के लिए भी दूर नहीं, तो हमें भी स्वयं को धाम धनी से एक पल के लिए भी दूर नहीं करना है। यह कहना तो बहुत आसान है, परंतु इसका अनुसरण करना बहुत मुश्किल है सुंदर साथ जी। और हमें इस बात का भी ध्यान रखना होगा, ये समझने की आवश्यकता है कि संसार की जो प्रतिष्ठा और सम्मान की कामना है वह धनी के प्रेम में बाधक है, क्योंकि बुजर की मारे रे साथ जी, बुजर की मारे। तो सुंदर साथ को इस सब के प्रति आसक्ति नहीं रखनी चाहिए। आशा है कि सुंदर साथ मेरी इन बातों को ग्रहण करेंगे और केवल कहने में ना रहकर रहने में आएंगे। अंत में मैं श्रीमुखवाणी की इसी प्रकरण की चौपाई तुम दुल्हा मैं दुल्हन और न जानू बात, इश्क सो सेवा करूँ सब अंगों साक्षात, कहकर अपने वक्तव्य को समाप्त करती हूँ। सुंदर साथ जी, यदि मुझसे ज़रा भी भूल हो गई हो तो कृपया मुझे क्षमा करें। Pranam Ji.